मैं 80SP मालेगाओ शेहर के तमाम शेहरियान को जस्ट ये मिलाद दनुबे की बहुत-बहुत मुबारक बात देता हूँ मैं अवाम से अपिल करता हूँ कि इस मुबारक दीन को बरपूर इबावदर्द करके साथ भी से इर मनाए गुलिष्टा मैनों में करोणा बिमारी ने सारे दुनिया को अपने चपट में लिया था उस बिमारी ने अपने शेहर में भी कहरड आया है इस दोरान दुख की बात ये है कि हमने अपनों को खोया है शेहर के बड़े-बड़े नामोर और उल्माओं को खोया है इसले इस बिमारी से बचाव के लिए आज भी एतियाती कदम उठाई जा रहे है इससे मद्दे नजर रियासी हुकुमत ने तियोहारों को शर्थ से मनाने की पूर्जोर अपिल किया है गुलिस्ता महिनों में जितने भी तियोहार आये हर समाज ने इन तियोहारों को साधगी के साथ मना कर प्रशासन को मदद किया है इस साल जर्शन इदिये मिलाद नुभी के मोके पर हमने आल इंडिया सुनी जमितुल उल्मा के उल्माओं से अपिल किया है कि महारष्ट शासन के चारी करदा हिदायत के मुताबिक अलामती जिलुस निकाले उन्होंने हमारी बात को माना है इसलिए शेहर के अलामती जिलुस निकालेगा जिसमें सिर्फ दस उल्मा इक्राम होंगे इसमें कोई भी शेहरियान शामिलना होने की अपिल करता हूँ दुआ का प्रोग्राम आनलाइन दिखाए जाएगा आने वाले साल हम जशन इद ये मिलाद नोभी पुरे जोश के साथ मनाएंगे फिर से आप सभी को इद की बहुत बहुत मुबारत बात देता हूँ